Hello viewers, welcome back to our YouTube channel. आज के वीडियो में हम बात करेंगे आप Exit Exam को कितनी बार दे सकते हो। अगर आपने Exit Exam दिया है और बाई चांस आप अगर Exit Exam में फ़ेल हो जाते हो तो आप Exit Exam को कितनी बार दे सकते हो। अगर जैसे आपने Exit Exam दिया, आप किसी एक पेपर में फ़ेल हो गए या आप दो पेपर में फ़ेल हो गए या आप तीनों में ही फ़ेल हो गए, तो इस तरह से आप कितनी बार Exit Exam दे सकते हो। मतलब जैसे कि आपको पता ही है पीसीआई के अकॉर्डिंग आपके Exit Exam में तीन पेपर्स होने हैं, मतलब तीन पेपर्स आपको Exit Exam में देने हैं और तीनों पेपर्स को आपको एक ही बार में क्लियर करना है। ऐसा नहीं कि आपने एक पेपर अभी क्लियर कर लिया, एक दो पेपर आप बाद में क्लियर करेंगे, ऐसा नहीं है। आपको एक ही अटैम्प्ट में एक साथ में तीनों पेपर क्लियर करने होंगे। तो इस तरह से आपको Exit Exam क्लियर करना होगा। अगर आप फेल हो जाते हैं Exit Exam में तो आपको क्या होगा, मतलब आप कितनी बार आगे पेपर दे सकते हैं या Exit Exam दे सकते हैं, मैं आपको ये बता देता हूँ। Exit Exam आप कितनी भी बार दे सकते हैं, ऐसा कोई एज का रिस्ट्रिक्शन या कोई टाइम ड्यूरेशन या कोई क्राइटेरिया नहीं है कि Exit Exam आप इतनी ही बार देंगे, दो बार देंगे या तीन बार देंगे। जब तक आप उसको क्लियर नहीं कर लेते तब तक आपको Exit Exam देने की परमिशन रहेगी। आप कितनी भी बार भी Exit Exam दे सकते हैं। लेकिन इससे एक घाटा होगा कि अगर आप एक बार में क्लियर नहीं करते हैं तो आपका D pharma जो है वो बढ़ता जाएगा। मान लीजिए आपने दो साल का D pharma कर लिया, ठीक है, अब आप Exit Exam में फ़ेल हो गए तो आपका रजिस्ट्रेशन तो नहीं हो पाएगा। अब रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाएगा तो फिर वो D pharma किस काम का। तो इस तरह से अगर आपको D pharma अपना बेनिफिशियल बनाना है, ऑफिशियली बनाना है, जिससे आपको बेनिफिट लेने हैं, तो आपको Exit Exam भी मेरे अकॉर्डिंग एक ही बार में क्लियर कर लेना चाहिए, मेहनत करके, पढ़ाई करके। क्योंकि अगर आप जितने बार फेल होते जाएंगे D pharma की ईयर उतनी बढ़ती रहेंगी, आपका रजिस्ट्रेशन होने में बहुत टाइम लगेगा। तो इसलिए D pharma को जल्दी से जल्दी करने के लिए आपको Exit Exam जो है वो एक ही बार में क्लियर करना है। हालांकि आप कितनी भी बार दे सकते हैं, ऐसा कोई रूल या क्राइटेरिया नहीं है, लेकिन कोशिश कीजिए पहले अटैम्प्ट में ही आपका Exit Exam जो है वो क्लियर हो जाए। बस ये था इस वीडियो में। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना, कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट करना, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय।